सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। आज class tenth NCERT maths exercise 1.2 हम डिस्कस करने जा रहे हैं। पहली बात तो ये वीडियो हिंदी और इंग्लिश मीडियम दोनों वर्ग के जो बच्चे हैं, हर वो बोर्ड, चाहे वो सीबीएसई हो चाहे जो <clears throat> NCERT पैटर्न फॉलो करता है, पैटर्न फॉलो करता है, यानी NCERT की बुक जहाँ चलती है, उनके लिए लाभदायक होगा। आपको अगर लगे ये वीडियो देखने के बाद कि आपके लिए लाभदायक है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वैसे हम बोलते नहीं है और ऐसा भी नहीं बोलते नहीं है, बोल ही रहे हैं, ठीक है। देखिए <clears throat> EXERCISE 1.1 में वास्तविक संख्याओं के बारे में, Real Numbers के बारे में हमने बात की थी। आज कुछ अच्छी चीज़ें हैं, पीछे पहले से आप पढ़ते आए हैं उस चीज़ को, क्लास एट्थ नाइन्थ में आपने वो चीज़ पढ़ी है, वही है। एक fundamental theorem of arithmetic, arithmetic की एक Fundamental theorem है, ठीक है, इसको कहते हैं अंकगणित की आधारभूत प्रमेय। क्या है, पहले इंग्लिश वाले ध्यान से समझे कह क्या रहा है। लिखा है एवरी कंपोजिट नंबर, पहले तो कंपोजिट नंबर यहाँ पर आया है जो कि यहाँ भाज्य संख्या आया है। जरा इन नंबर को समझिएगा। यहाँ पर एक जगह आया है कंपोजिट नंबर और यहाँ पर आया है भाज्य संख्या, ठीक है, और एक यहाँ पर आया है प्राइम नंबर, यहाँ पर आया है अभाज्य संख्या। दोनों संख्याओं को पहले पकड़िएगा। प्राइम नंबर्स यानी अभाज्य संख्या वे संख्याएं होती हैं जो केवल अपने आप से करती हैं। फिर से समझिएगा, प्राइम नंबर्स यानी अभाज्य संख्याएं वे होती हैं जिन जो अलग दो नंबर अलग अलग दो नंबर से करती हैं, अलग अलग दो नंबर से करती हैं। पहला वो खुद, दूसरा वन, अलग अलग दो नंबर से करती हैं। अगर मैं कहूं कि वन क्या प्राइम नंबर है, क्या अभाज्य संख्या है, तो मेरी डेफिनेशन क्लियर कर रही है कि वन अपने आप से करता है, वन वन से करता है, लेकिन भैया ये दोनों अलग अलग नहीं है, इसलिए वन प्राइम नंबर नहीं है। तो वो संख्या जो अपने आप से करती है और वन से करती है, अलग अलग, अपने आप और वन दोनों अलग अलग होने चाहिए, वो आपका प्राइम है। और कंपोजिट वो नंबर है जो अपने आप और वन के अलावा किसी और से कटे, यानी जो प्राइम नहीं है। जैसे फोर है, वन से भी कटेगा, टू से भी कटेगा और फोर से भी कटेगा। सिक्स है, वन से भी कटेगा, टू से भी कटेगा, थ्री से भी कटेगा, सिक्स से भी कटेगा। तो ये कंपोजिट नंबर है जिसको कि हम भाज्य संख्या कहते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन पे आते हैं। अब आपका ये Fundamental theorem कहती क्या है, every composite number can be expressed या factorised a product of unique prime numbers apart from the order in which prime numbers occur. मतलब अगर हम किसी संख्या को लें, संख्या कैसी हो, कंपोजिट नंबर, हिंदी वाले न सुने, इंग्लिश वाले सुने, संख्या कैसी हो, कंपोजिट नंबर हो। कंपोजिट नंबर क्या होता है हम बता चुके हैं। तो उसके अगर हम टुकड़े करें, टुकड़े का मतलब ये नहीं कि मैंने छह लिया बोले ये लो टुकड़ा कर दिया, ये लो टुकड़ा, दो टुकड़े में बांट दिया, ऐसे थोड़े टुकड़े किए जाते हैं। फैक्टर करें, गुणनखंड करें, फैक्टर्स करें, तो वो फैक्टर्स प्राइम नंबर्स होंगे, ठीक है, अलग अलग प्राइम नंबर्स होंगे, यूनिक प्राइम नंबर्स होंगे, ठीक है, और वो प्राइम नंबर्स का ऑर्डर चाहे जो आप लिखें वो किसी भी ऑर्डर में लिखा जा सकता है। अभी मैं समझा रहा हूँ, ठीक है। हिंदी में क्या कह रहा है कि अगर कोई भाज्य संख्या है, भाज्य संख्या हमने बता दिया, जो अपने आप और वन के अलावा किसी और संख्या से भी कटे वो भाज्य संख्या होती है। उसको अगर हम गुणनखंड करें अभाज्य संख्या के रूप में, ठीक है, तो ये कह रहे हैं कि अभाज्य संख्या के गुणनखंड के रूप में लिखा जा सकता है, यूनिकली अद्वितीय तरीके से लिखा जा सकता है, उसका ऑर्डर चाहे जो लिखे। तो ये दोनों थ्योरम समझ में आ गई, दोनों थ्योरम तो थ्योरम एक ही है, दो भाषाएं हैं, ठीक है। इंग्लिश वाले हिंदी ना सुने क्योंकि उनको अभाज्य अद्वितीय बड़ा अजीब लगेगा, हिंदी वाले इंग्लिश जानते हैं, थोड़ा बहुत तो सीख लेते हैं, ठीक है। अब मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ, <clears throat> देखो ध्यान से, इसका स्टेटमेंट दिमाग में रखिएगा। अब आप कोई भाज्य संख्या यानी कि कंपोजिट नंबर आप दिमाग पे लाइए। अब बहुत छोटा सा मत लाइए, थोड़ा बड़ा लाइए, इतना छोटा छोटा लाओगे कैसे काम चलेगा। जैसे मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ, <clears throat> मैंने एग्जाम्पल लिया 110 का। 110 कई संख्याओं से कट रहा है, एक से भी कट रहा है, अपने आप से भी कट रहा है, 10 से भी कट रहा है, 2 से भी कट रहा है, 5 से भी कट रहा है, 11 से भी कट रहा है, दे तेरे की बहुत सारा कट रहा है। तो ये कंपोजिट नंबर है यानी भाज्य संख्या है। इसके छोटे टुकड़े कर दीजिए, इसको 2 से काटोगे तो दो, दो पंची दस, दो पंची दस, इसको 5 से काटोगे 11, फिर 11 से काटोगे 1। तो 110 को क्या लिखा जा सकता है, 2 इंटू पाँच इंटू ग्यारह। यही तो कह सकते हैं कि प्रत्येक कंपोजिट नंबर प्राइम नंबर के फैक्टर्स के फॉर्म में लिखा जा सकता है, लेकिन उसका ऑर्डर कुछ भी लिख सकते हैं। मतलब आप इसको चाहे five into two into eleven कर दें, चाहे इसको two into eleven into five कर दें, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। यही हिंदी में भी है कि भाई इसको अलग अलग गुणनखंड के रूप में लिखा जा सकता है, ऑर्डर कोई भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। जैसे मान लिया हम 420 ले लें, क्या संख्या है, 420 ले लें और उसको 2 से काटिए तो दो दूनी चार, दो एक कम दो जीरो, दो से काटिए दो एक कम दो जीरो, दो पंची दस, तीन से कट जाएगा, तीन से कट जाएगा, तीन से काटिए तीन त्रिका नौ, तीस पच पंद्रह, किससे कटेगा, पाँच से काटिए पाँच सत्ते पैंतीस, सात से काटिए एक। तो 420 को क्या लिखा जा सकता है, दो गुणित दो गुणित तीन गुणित पाँच गुणित सात, two into two into three into five into seven. चूँकि टू टू टाइम्स लिखा हुआ है तो ये टू की पावर टू हो जाएगा into three into five into seven. इसका ऑर्डर कुछ भी लिख सकते हैं, मतलब पहले आप थ्री लिख दीजिए, फिर आप सेवन लिख दीजिए या फाइव लिख दीजिए, फिर टू की पावर टू लिख दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन थोड़ा सा अच्छा लगे उसके लिए हम इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखते हैं, सबसे छोटा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा। नियम कुछ नहीं है, आप लिख कुछ भी सकते हैं। तो ये आपकी Fundamental theorem of arithmetic है, अंकगणितकीमूलभूतप्रमेय ये है, ठीक है। ये बहुत बड़ी बात नहीं है, पहले से हम पढ़ते आए हैं। अब हम डायरेक्ट क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है। कुछ बातें और बताते हैं, जरा समझने की कोशिश करिएगा। कुछ बातें और बताते हैं और ध्यान से समझिएगा, कुछ हम कहना भी चाहते हैं। नहीं कहना मतलब कोई गाना नहीं गाना चाहते हैं, पढ़ाई के बारे में हम बात करेंगे। देखिए, आपने एक तो LCM निकाला है, लघुत्तमसमापवर्तक, और एक HCF निकाला है, महत्तमसमापवर्तक, ठीक है। मैं दो संख्याएं ले रहा हूं, दो संख्याएं हमने लिया, मान लिया छः और बीस। एक कुछ और बताना चाहते हैं, मैंने संख्या लिया छः और बीस, और हमने कहा फैक्टर मेथड से, गुणनखंड विधि से इसका LCM निकालो, ठीक है। क्या तरीका होता है, छः के टुकड़े करते हैं, छः के छोटे छोटे टुकड़े करते हैं। क्या होगा, दो से काटेंगे तीन आएगा, तीन से काटेंगे एक आएगा, यानी छः को क्या लिख सकते हैं, दो की घात एक इंटू तीन की घात एक। वन को लिखो चाहे ना लिखो, वन नहीं लिखते हैं हम, ठीक है। इसके बीस के टुकड़े करते हैं, बीस को लिखेंगे दो से काटेंगे दस आएगा, दो से काटेंगे पाँच आएगा, पाँच से काटेंगे एक आएगा। तो बीस को क्या लिख सकते हैं, दो की पावर दो इंटू पाँच। यहाँ तक बात समझ आ गई। अब आपको इसका LCM निकालना है, LCM जिसको कि लघुत्तमसमापवर्तक लासा कहते हैं। क्या तरीका होता है, देखो बढ़िया सी बात याद करने की हम बताते हैं, बढ़िया सी बात, ठीक है। इसमें जितनी भी संख्या है उनका अधिकतम जो पावर है वो लिख दीजिए। जैसे टू की पावर वन है और टू की पावर टू है तो यहाँ टू की पावर टू लिखा जाएगा, ठीक, इंटू थ्री की पावर वन है और यहाँ थ्री की पावर नहीं है तो थ्री की पावर वन लिखा जाएगा। फाइव पावर वन है, फाइव पावर यहाँ नहीं है तो फाइव पावर वन लिखा जाएगा। दूसरा तरीका जो आप याद करने का देखते हैं कि कॉमन जो होते हैं वो एक बार लिखते हैं, जो दोनों में होते हैं कॉमन वो एक बार लिखते हैं, और जो बचते हैं वो भी लिख देते हैं। यही तो आप याद करके आए हो ना बचपन से। लेकिन उसमें एक दिक्कत होती है, जब संख्याएं दो या दो से अधिक हो जाएंगी ना, तीन चार पाँच छः संख्या हो जाएंगी, किसी में कॉमन है किसी में नहीं, बड़ा कंफ्यूजन हो जाएगा। तो याद रखिएगा अधिकतम पावर लिखते हैं। इसको गुणा करो तो दो दूनी चार तीन बारह पंचे साठ, साठ आएगा ना। चलिए ठीक है, जरा आप इसका HCF निकालो, जिसको कि महत्तमसमापवर्तक कहते हैं। हम बार बार HCF ही रखेंगे, माँ साहब समझ जाइएगा, इतना आप जानते हैं। क्या तरीका होता है, इन दोनों में जो कॉमन हो लिख दीजिए, या यूं के जो न्यूनतम पावर हो, कम से कम पावर हो। तो दो की पावर एक यहाँ है, दो की पावर दो यहाँ है, तो दो की पावर एक लिखा जाएगा। <coughs> तीन की पावर एक है और तीन पावर जीरो है, है ही नहीं तो नहीं लिखेंगे। तो HCF क्या आ जाएगा, दो। तो LCM और HCF निकालना आ गया।
लघुत्तम समापवर्तक, महत्तमसमापवर्तक। अब एक बढ़िया सी चीज देखो, देखो आप LCM जो निकला है और HCF जो निकला, हम बार बार इंग्लिश में ही लिखेंगे। अब हिंदी वाले बुरा ना माने कि आपने इंग्लिश में लिख रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं, आप भी इंग्लिश में लिखना सीख चुके हैं। LCM लघुत्तम होता है और HCF महत्तम होता है। देखिए LCM आया है 60, ये आया है 2, 120 आ रहा है, नहीं आ रहा है। अब जरा इन संख्याओं का मल्टीप्लाई कर दो, इस, इस संख्या का नाम दे दो ए, इस संख्या का नाम दे दो ए, इस संख्या का नाम दे दो बी, और इनका मल्टीप्लाई कर दो तो क्या two into six, six into twenty, ये भी 120 आ रहा है। क्या देखा आपने, LCM और HCF का जो मल्टीप्लिकेशन होता है, गुणनखंड होता है, वो इन दोनों संख्याओं के मल्टीप्लिकेशन के बराबर होता है। तो याद कर लो कि LCM इंटू HCF बराबर होता है पहला नंबर इंटू दूसरा नंबर। ये याद कर लीजिए, इसका हम बार बार इस्तेमाल करेंगे और कहीं कहीं पर ये चेक करने को आएगा कि सिद्ध करो ऐसा होता है। तो LCM निकालना समझ में आ गया, HCF निकालना समझ में आ गया, कैसे गुणनखंड करते हैं, फैक्टर करते हैं, ये समझ में आ गया। अब हम डायरेक्ट EXERCISE पे चलते हैं। चल गाड़ी स्टार्ट करते हैं, पहुंच गए EXERCISE पे। चलिए बुक अपने सामने खोल के रख लीजिए, क्योंकि हर क्वेश्चन को बोर्ड पे लिखना थोड़ा पॉसिबल नहीं है। डिजिटल बोर्ड में होता है, चूँकि डिजिटल बोर्ड नहीं है, मैनुअल है, इसलिए इसमें लिखना पॉसिबल नहीं है। बुक सबके पास अवेलेबल होगी। पहला क्वेश्चन क्या कहता है टेंथ क्लास का, express each number as the product of its prime factors. यहाँ कुछ संख्याएं दी हैं, उसको कहते हैं अभाज्य गुणनखंडों के रूप में लिखी, इनके गुणनखंड करने हैं, फैक्टर करने हैं। देखिए जैसे इसका पहला पार्ट है, आपसे कह रहा है कि 140 है, इसको आप टुकड़े करिए। टुकड़े मतलब समझ गए ना, ऐसे मत कर देना 140 टुकड़ा, ये टुकड़ा नहीं है। टुकड़ा मतलब गुणनखंड करिए, फैक्टर करिए, प्राइम फैक्टर करिए। अब आप ये नहीं कहें 14 से काट दो इसको, ना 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 ना, छोटी छोटी संख्या से काटिए। देखो तरीका क्या होता है, पहले ये तो आपने क्वेश्चन नोट कर लिया, अब देखो इसका सोल्यूशन क्या निकालेंगे। 140 को किससे काटोगे, 2 से काटोगे। अब भागफल जो लिखते हो ना, जो इसका क्वोशेंट आता है वो इसके नीचे लिखो। कितनी बार जाएगा, टू सेवन ज़ार फोर्टीन, सत्तर आएगा। अब किससे कटेगा, फिर 2 से कटेगा, दो तीन छः, दो पंची दस, पैंतीस आएगा। फिर किससे कटेगा, आप कहोगे 7 से कटेगा, ना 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 ना, हाँ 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 भी है ना भी है, लेकिन छोटी से बड़ी आप जाओगे। अब 5 से काटो, पाँच सत्ते पैंतीस, फिर 7 से काटो, सात एकम सात। अब तो आगे काट नहीं सकते हो, तो इसको क्या लिखा जा सकता है, 140 को लिख सकते हैं two into two into five into seven, तो 2 की पावर 2 आएगा, इंटू 5 की पावर 1 आएगा, इंटू 7 आएगा। बस यही आपसे कह रहे हैं कि ये करिए। ये छोटे क्लास में भी आप करते आ रहे हैं, यहाँ भी आप कर रहे हैं, ठीक है। सेकंड कह रहे हैं कि 156 को निकालो। सेकंड पार्ट देखिए, 156 किससे कट रहा है, आप कहेंगे दो से कट रहा है, काट दो दो से, क्या आएगा? दो सौ चौदह, एक पंद्रह, दो आठ सोलह। किससे कट रहा है? देखो आप जानते हैं दो की जो भाज्यता नियम होता है, डिविजिबिलिटी जो रूल होता है, रूल्स आपको दो तीन चार पाँच का मालूम होगा, ठीक है, तो इसलिए रूल आप बताने में नहीं जा रहे। दो से काट दो, किससे कटेगा? दो तीन छः, एक सात, दो नहीं अठारह। अब किससे कटेगा? अब चूंकि उनतालीस है तो तीन से कट दिख रहा है, तीन कम तीन, तीन त्रिका नौ, अब तेरह किसी से कटता नहीं तो तेरह से कटेगा। तो इसको क्या लिख सकते हैं? वन फिफ्टी सिक्स को लिखा जा सकता है two into two into three into thirteen, तो आएगा टू की power two into three into, अब थ्री की पावर वन लिखिए ना लिखिए क्या फर्क पड़ता है, वो तो वन होता ही है। तो ये आपने सेकेंड पार्ट किया, ठीक है। अब देखिए दो संख्याएं और हमने एक्चुअली में आपको रोक करके इसको कर लिया था, ठीक है, जैसे टाइम आपका बच जाए। अड़तीस सौ पच्चीस, देखो ध्यान से, दो से तो कटेगा नहीं, क्यों दो से कटने के लिए आप जानते हैं कि दो की टेबल में आता है दो दूनी चार दूनी छः दूनी आठ दूनी दस। जिस संख्या के अंत में दो हो, चार हो, छः हो और जी आठ हो और जीरो, वो दो से करता है, दो का काम खत्म। तीन की टेस्टिंग क्या होती है? देखो हर नंबर की टेस्टिंग नहीं होती, लेकिन काफ़ी को टेस्टिंग आपको पढ़ाई गई कि कोई नंबर तीन से डिवाइड होगा कैसे आप जानते हो। देखो इन सभी अंकों को जोड़ दीजिए, आठ तीन ग्यारह दो चौदह पाँच, सॉरी आठ दो ग्यारह तीन ग्यारह दो तेरह पाँच अट्ठारह, इन अंकों को जोड़ दीजिए, ऐड कर दिया अंकों को। तीन में आठ प्लस करो इलेवन आएगा, इलेवन में टू प्लस करो थर्टीन आएगा, थर्टीन फाइव प्लस करो एटीन आएगा। अगर जोड़ने के बाद जो नंबर आया वो तीन से डिवाइड हो रहा है तो ये नंबर भी तीन से डिवाइड होगा। ये थ्री की डिविजिबिलिटी टेस्ट होता है। तो हमने इसको थ्री से डिवाइड किया तो थ्री वन जा थ्री, तीन दूनी छः, दो आएगा बाईस, तीन सत्ता इक्कीस, एक बाईस, पंद्रह, तीन सौ पंद्रह आ गया। अब देखो दो एक तीन, सात तीन दस, दस पाँच पंद्रह। अब इसको ऐड करने पर जो नंबर आया है वो थ्री से डिवाइड हो रहा है ना पंद्रह, तो थ्री से भी डिवाइड हो जाएगा। तीन से किया, तीन चौक बारह, तीन दूनी छः, एक सात पंद्रह, तीन सौ पंद्रह। फिर ये पाँच से काट दिया क्योंकि चार दो छः पाँच ग्यारह आएगा, अब तो तीन से डिवाइड नहीं होगा, तो पन्ना अट्ठे चालीस, दो पच्चीस, पचम पच्चीस, फिर पाँच से काटा, पाँच एकम पाँच, पाँच सत्ते पंद्रह, सत्रह से कट गया। इसको क्या लिख सकते हैं, three into three into five into five into seventeen, three into three into five into five into seventeen, तो तीन दो बार आया है तो थ्री की power two into five power two into seventeen, ऐसे लिखा जा सकता है, ठीक है। अगला नंबर है फाइव डबल जीरो फाइव। तो अब सिंपल सी बात है, अंकों का योग है पाँच पाँच दस, पाँच से तो मतलब तीन से तो कटेगा नहीं, दो से कटेगा नहीं, पाँच से काट दिया तो पाँच एकम पाँच, दो जीरो, फिर पाँच एकम पाँच। अब फिर चेक करना पड़ेगा, सात की भी डिविजिबिलिटी टेस्ट होती है, लेकिन डिविजिबिलिटी टेस्ट आपको सब याद नहीं है, तो सात से काटोगे तो सात एकम सात, तीन दस तीस, सात चौक अट्ठाईस, दो इक्कीस, सात चौक इक्कीस, फिर ग्यारह से काट दिया, तेरह से काट दिया, तो पाँच इंटू सात इंटू ग्यारह इंटू तेरह से इसको लिखा जा सकता है, ठीक है।
देखिए ये संख्या है आपकी seven thousand four hundred twenty nine, ये बड़ी भयंकर संख्या है, दो से कटेगी नहीं। इनका योगफल सात चार ग्यारह, ग्यारह दो चौदह, चौदह नौ तेईस, यानी कि इसका योगफल तीन से कटेगा नहीं, चार से कटेगा नहीं, पाँच से कटेगा नहीं, छः से कटेगा नहीं। तो इस प्रकार से टेस्टिंग करते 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 आपको बढ़ना पड़ेगा, बढ़ना पड़ेगा, मतलब बढ़ना पड़ेगा, ठीक। तो सत्रह हमारे पास आया, सत्रह से भाग किया इसको। अब देखो सत्रह के टेबल आ जाए, डायरेक्ट आप लिख दीजिए कि सत्रह चौको अड़सठ होता है, फिर चार LCM चार बचा ये, या तो ऐसे डिवाइड कर दो या अगर अलग कहीं डिवाइड करके देख लो, ठीक है। सत्रह से काटा तो चार सौ सैंतीस आया, फिर हमने चेक किया उन्नीस से काटा तो तेईस आया, तेईस से काटा तो वन आया। तो सत्रह इंटू उन्नीस इंटू तेईस से चेक करना पड़ेगा, ऐसा कोई मेथड नहीं है। तो ये पहला क्वेश्चन हो गया, समझ में आ गया होगा, गुणनखंड करने हैं, ठीक है, ओके। देखिए अगला क्वेश्चन कह रहे हैं कि find the LCM and HCF of the following pair of integers. इन संख्याओं का HCF और LCM निकालिए पहले तो, यानी कि महत्तमसमापवर्तक और लघुत्तमसमापवर्तक। तरीका क्या होता है, देखिए LCM निकालने का एक तरीका और होता है, ध्यान रखिएगा। आपको याद होगा 26 और इक्यानवे को एक साथ लिखते थे, ऐसे काटते थे आप, ये यहाँ पर नहीं करना, ये डिवीजन मेथड होता है। आपसे डिवीजन मेथड से नहीं कहा, भाग मेथड से नहीं कहा है, उन्होंने प्राइम फैक्टर्स के मेथड से कहा है, गुणनखंड करके करना पड़ेगा। तो 26 को पहले काटिए, दो से काटोगे तेरह बार आएगा, तेरह से काटोगे एक बार आएगा, तो 26 को दो इंटू तेरह लिख लिख सकते हैं, ठीक है। <clears throat> इक्यानवे को काटो, सात से काटोगे तेरह आएगा, तेरह से काटोगे एक आएगा, तो इसको सात इंटू तेरह लिख सकते हैं। अब देखो इसका LCM निकालने का तरीका क्या होता है, LCM क्या हमने बताया है, दो तरीके से सोचिए। अब हम बार बार लघुत्तमसमापवर्तक नहीं लिखेंगे, ठीक है, आप जानते हैं। जो देखिए दो तरीके से हमने समझाया है, नंबर कम है चलेगा, जो कॉमन है वो एक बार लिख दो, तो तेरह तेरह दोनों में है तो एक बार लिख दो, और जो बचेगा उसको भी लिख दो, ठीक। ये एक तरीका आपके पास होता है। दूसरा तरीका हमने कहा था कि जब बहुत सारी संख्याएं हों तो बढ़िया सी बात समझ लो, सब में से जो सबसे ज़्यादा पावर हो लिख दो। देखो दो की पावर एक यहाँ है और यहाँ है नहीं, है नहीं मतलब जीरो पावर है, तो अधिकतम पावर क्या है, दो की पावर एक, तो दो की पावर एक लिख दी गई। तेरह की पावर एक है, तेरह की पावर एक, एक लिख दी गई। सात की पावर एक है, यहाँ जीरो है, सात की पावर एक लिख दी गई, ठीक है। तो LCM निकल आया। मल्टीप्लाई करना आपको आता है, कैसे करेंगे, तेरह दूनी छब्बीस इंटू सात, मल्टीप्लाई करना ये भी आता होगा, सचंग बयालीस के दो हाथ है चार और सात दूनी चौदह चार अट्ठारह, एक सौ बयासी आएगा। तो LCM हमारे हिसाब से तो एक सौ बयासी आया है, ठीक। अब HCF निकाल लेते हैं इसका, HCF HCF में हमने क्या बताया था, दो तरीके से हमने कहा लिखिए। एक तरीका यह है कि <clears throat> जो कॉमन हो उसको लिख दीजिएगा, तेरह कॉमन है तो तेरह लिख दिया हमने, ठीक है। दूसरी, दूसरा तरीका हमने क्या बताया, वो तरीका तब लगाओ जो बहुत सारी संख्याएं हो, ठीक। अभी कॉमन वाली बात लिखते हैं। तो ये तो पहला पार्ट हो गया आपका कि LCM निकालो, HCF निकालो। इसके बाद कह रहे हैं कि इसको वेरीफाई करो कि LCM और HCF को मल्टीप्लाई करें और इन दोनों की संख्याओं को मल्टीप्लाई करें तो दोनों सेम होगा। मैंने इस नम, इस संख्या का नाम दे दिया ए, इस संख्या का नाम दे दिया बी। ऐसे वो संख्या लिखना पड़ेगा, संख्याओं का गुणनफल, मल्टीप्लिकेशन ऑफ नंबर्स। तो देखिए पहले हम करते हैं HCF into LCM, इनका मल्टीप्लाई करने जा रहे हैं। देखिए ये है आपका एक सौ बयासी मल्टीप्लाई बाय तेरह। अब इसका मल्टीप्लाई करके देखिए रिजल्ट क्या आएगा, करिए अपने आप। तेईस सौ छियासठ आया, हमने डायरेक्ट लिख दिया है, ठीक है। और अब दोनों संख्याओं का मल्टीप्लाई करिए, हमने जानबूझ कर नाम दे दिया ए इंटू बी, नहीं लिखना पड़ता कि मल्टीप्लिकेशन ऑफ संख्याएं यानी नंबर्स। छब्बीस इंटू इक्यानवे, इनका मल्टीप्लाई करिए। मल्टीप्लाई अगर करिए मतलब प्रोसेस का अप्लाई करना है, क्या तरीका होता है, एक से करोगे, एक छः एम छः, एक दूनी दो, फिर क्रॉस लगाओगे नौ से, नौ चार चौवन आता है पाँच, नौ दूनी अट्ठारह, अठारह पाँच तेईस, छः आएगा, छः आएगा, तीन आएगा, दो आएगा, तीन आएगा। देखो दोनों सेम आ रहे हैं, तो आप लिखेंगे LCM into HCF, LCM into HCF is equal to पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या। अब देखो एक चीज़ और, अगर LCM HCF ए और बी चार चीज़ें हैं ना, अगर चार में तीन मालूम हो तो चौथी निकाल भी सकते हैं। तो ये इसको वेरीफाई करने का तरीका है सेकंड का फर्स्ट पार्ट, ठीक है। देखिए संख्या है 510 एंड 92। तरीका क्या है, सबसे पहले तो इसको फैक्टर करना पड़ेगा, हमने कर दिया है पहले से। 510 को दो से काटा, दो दूनी चार, एक पाँच, दो पंची दस, दो पंची दस, फिर तीन से काटा, तीन से काटा कैसे मालूम हुआ, छोटी संख्या चेक कर लीजिए, नहीं तो इन अंकों को जोड़ा, पाँच दो सात, पाँच बारह, इनको ऐड करने पर जो संख्या आ रही है वो तीन से कट रही है, तो ये संख्या भी तीन से कटेगी। तीन से काटा तो तेरह चौबीस, एक पच्चीस, तीन सौ पंद्रह, पाँच से काटा सत्रह, सत्रह से कर दिया, तो दो इंटू तीन इंटू पाँच इंटू सेवनटीन लिख दिया, ठीक है। नाइन्टी टू को काटिए, दो से काटोगे दो चौको आठ, दो छाक बारह, दो से काटोगे तेईस, तेईस से काटोगे एक। अब देखो इसको दो की पावर दो बार है ना, तो दो की पावर दो इंटू तेईस लिख दिया। अब LCM निकालने का तरीका देखिए, LCM निकालने का तरीका हमने जो बताया वही लगाइए कि जो मैक्सिमम पावर हो उसको लिखिएगा। देखो दो की पावर एक ये है, दो की पावर दो ये है, तो यहाँ क्या लिखा जाएगा, दो की पावर दो इंटू, और जो बचेगा सब लिख दीजिएगा, इंटू तीन इंटू पाँच इंटू सत्रह इंटू तेईस। अब इसका मल्टीप्लाई करके आपको लिखना है, मैं डायरेक्ट चीटिंग करके लिख देता हूँ। तो मेरा एलसीएम आया है तेईस हज़ार चार सौ साठ, ये आया है तेईस हज़ार चार सौ साठ। आप मल्टीप्लाई करके इसको वेरीफाई करेंगे, ठीक है। तो एलसीएम निकल आया, लघुत्तम समापवर्तक, हिंदी वाले भी इंग्लिश में लिख सकते हैं, ठीक है। अब हमको HCF निकालना है, महत्तमसमापवर्तक। क्या तरीका होता है, हमने कहा था जो मिनिमम पावर हो लिखो। देखो दो की पावर एक है और दो की पावर दो है, मिनिमम पावर क्या है, दो की पावर एक, दो की पावर एक, ठीक है। तीन की पावर एक, यहाँ जीरो है ही नहीं, पाँच की पावर एक, जीरो है ही नहीं, तो कुल मिलाकर के यही दो हो जाएगा। निकल आया। अब क्या करना है आप देखिए, अगर आपको ये जो वेरीफाई करने वाली बात बता रहे हैं ना, ये ना करना हो तो ए बी यहाँ नाम मत देना, ये केवल हम ये जो वेरीफाई करने वाली बात बता रहे हैं इसकी वजह से हमने ए बी नाम दिया है। अब आपको LCM इंटू HCF निकालो, इसका मल्टीप्लाई कर दो, तो मल्टीप्लाई किसका करेंगे, तेईस हज़ार चार सौ साठ को दो से गुणा करो, कितना आएगा, दो छाक बारह, दो चौको आठ एक नौ, दो तीन छः, दो छियालीस हज़ार नौ सौ बीस। आप संख्याओं का मल्टीप्लाई कर दो, मतलब पाँच सौ दस का बानवे से मल्टीप्लाई करके देखो कितना आ रहा है। मेरे हिसाब से छियालीस हज़ार नौ सौ बीस ही आएगा, हमने डायरेक्ट लिख दिया है। तो यहाँ आप लिखेंगे कि H C F into L C M बराबर ए इंटू बी आ रहा है, यानी ये वेरीफाई हो रहा है, ठीक है। एक बार चेक कर लीजिएगा, वैसे मेरे हिसाब से यही आएगा, ठीक है, छियालीस हज़ार नौ सौ बीस, ठीक है। संख्या है आपकी three hundred thirty six and fifty four. Three thirty six को काटा हमने दो से तो एक सौ अड़सठ आया, इसको दो से काटा चौरासी आया, इसको दो से काटा बयालीस आया, दो से काटा इक्कीस आया, तीन से काटा सात आया, सात से काटा एक आया। ये आप जानते हैं, इसलिए हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहे। इसको दो से काटा चौवन को सत्ताईस आया, तीन से नौ, तीन से तीन, तीन से एक काट दिया। इसको क्या ले सकते हैं, दो कितनी बार आ रहा है, चार, तो दो की पावर चार इंटू थ्री इंटू सेवन लिखा जा सकता है। और इसको दो एक बार आया है और तीन तीन बार आया है। एलसीएम निकालने का तरीका देखिए, एलसीएम मतलब लघुत्तमसमापवर्तक। क्या हमने कहा था, हमने कहा था मैक्सिमम पावर लिख दो या कॉमन एक बार और सब बचा हुआ लिख दो, ठीक है। तो ऐसे देखिए दो की पावर एक यहाँ है, दो की पावर चार यहाँ है, तो एक पावर तो कॉमन हो गई और तीन पावर बच गया, तो हमने क्या मैक्सिमम पावर लिख दो, तो दो की पावर चार मैक्सिमम लिख दिया, तीन पावर तीन मैक्सिमम लिख दिया और सात लिख दिया। अब इसका मल्टीप्लाई करो, मल्टीप्लाई हम थोड़ी देर में करते हैं। फिर HCF निकालो, महत्तमसमापवर्तक, उसके लिए हमने क्या कहा, जो कॉमन है उसको लिख दो या जो मिनिमम पावर है वो लिख दो। यहाँ दो की पावर एक है, यहाँ दो की पावर चार है, कॉमन एक ही बार है ना, तो दो की पावर एक कॉमन है, ठीक है। यहाँ पर तीन की पावर तीन है, यहाँ तीन की पावर एक है, कॉमन एक ही बार है, तीन कॉमन है, यानी ये कॉमन HCF कितना हो गया, छः। इसको मल्टीप्लाई करके अपने आप लिखिए, मैं डायरेक्ट लिखता हूँ, मैंने मल्टीप्लाई करके लिख रखा है, ये आया है तीन हज़ार चौबीस, तीन हज़ार चौबीस आया है। ठीक, ये तो एलसीएम HCF निकालने का तरीका हो गया, लघुत्तम समापवर्तक और महत्तम समापवर्तक। अब आपको चेक करना है तो कहते हैं एलसीएम इंटू HCF करो, मतलब तीन हज़ार चौबीस मल्टीप्लाइड बाई छः करो, देखो कितना आता है, और ए इंटू बी करो, ए बोले तो three hundred thirty six into चौवन करो, देखो क्या आता है। इन दोनों की वैल्यू सेम आनी चाहिए, ठीक है। इसका तो ऐसे कर दो, छह चौबीस के चार हाथ है दो, छह दून बारह, दो चौदह, छह अठारह, अट्ठारह हजार एक सौ चवालीस ये आना चाहिए यहाँ पर। और ये मल्टीप्लाई करोगे तो ये भी अट्ठारह हज़ार एक सौ चवालीस आएगा, आएगा मतलब आएगा ही, अगर ये मल्टीप्लाई गलत नहीं है तो ये भी यही आएगा। तो आप यहाँ क्या देख रहे हैं कि LCM into HCF is equal to पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या। तो ये वेरीफाई करने के लिए आता है कभी कभी। तो ये क्वेश्चन समझ में मेरे हिसाब से आ गया होगा, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन कह रहा है कि find LCM and HCF of the following integers by applying the prime factorisation method. अभाज्य गुणनफंड गुणनखंड विधि से इन संख्याओं का आपको लघुत्तम समापवर्तक और महत्तम समापवर्तक निकालना है। अब देखो तीन संख्याओं में लफड़ा है, मान लो यहाँ दो में तीन होता, पहले संख्या देख लीजिएगा, बारह पंद्रह इक्कीस। अब बहुत चूंकि नन्ही मुन्नी संख्याएं हैं इसलिए यहाँ पर आप डायरेक्ट बारह को क्या दो तीन चार तीन बारह, दो दो बार आएगा, दो पावर दो इंटू तीन, पंद्रह को तीन इंटू पाँच और इक्कीस को तीन इंटू सात। अब एलसीएम और HCF निकालने को जो मैंने तरीका बताया वही तरीका आप बताते हो ना कि जो कॉमन हो वो एक बार लिखो, जो बचे वो, अब मान दो में कॉमन है और तीसरे में नहीं है तो क्या करोगे, उसे कॉमन मानोगे नहीं मानोगे। तो सबसे बढ़िया तरीका जो मैंने बताया वो लिखिएगा। एलसीएम निकालने का तरीका हमने क्या बताया, तीनों में जो मैक्सिमम पावर हो लिख दो। देखो यहाँ दो की पावर दो है, यहाँ दो की पावर जीरो है, है नहीं मतलब जीरो है, यहाँ जीरो है, तो मैक्सिमम पावर क्या हो जाएगी, दो की पावर दो, तीन पे आओ, तीन पावर एक, तीन पावर एक, तीन पावर एक, तीन पावर एक, पाँच पावर एक, यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, तो पाँच पावर एक, सात पावर एक, ये हो गया एलसीएम। अब मल्टीप्लाई करना आपको आता होगा, दो तीन चार तीन बारह पंचे साठ इंटू सात सत्संग बयालीस, चार सौ बीस, क्या संख्या है, ये एलसीएम निकल आया। HCF निकालने का तरीका हमने क्या बताया था, महत्तम समापवर्तक, जो मिनिमम पावर हो लिख दो, मिनिमम पावर। देखो दो की पावर दो, दो की पावर जीरो नहीं है ना इसमें, दो की पावर जीरो यानी कि नहीं लिखेंगे, पावर जीरो कुछ होता ही नहीं है। तीन पावर एक, तीन पावर एक, तीन पावर एक यानी तीन, पाँच यहाँ पर है, यहाँ है ही नहीं तो लिखेंगे नहीं, सात यहाँ, यहाँ है ही नहीं, लिखेंगे नहीं। तो ये एलसीएम आ गया, ये HCF आ गया। ये संख्या कौन सी है आपकी, बारह, पंद्रह और इक्कीस, ठीक है। सेकेंड पार्ट देखिए, देखिए सेकेंड पार्ट में जो संख्याएं हैं सत्रह, तेईस और उनतीस, भयंकर संख्याएं हैं, ये अभाज्य संख्याएं हैं, Prime Numbers हैं, इनके गुणनखंड नहीं होते। जिसको one into seventeen, one into twenty three, one into twenty nine ये लिखेंगे ना, और कोई संख्या से कटेगा नहीं। एलसीएम निकालने का तरीका क्या होता है, मैक्सिमम पावर लिखनी है तो ये तो सत्रह तेईस उन्नीस ही है, उनतीस है, तो गुणा कर दो सत्रह इंटू तेईस इंटू उनतीस, बस यही संख्या होगी। जो मल्टीप्लाई करके आया है वो आप लिख दीजिएगा, हम डायरेक्ट लिखे दे रहे हैं ग्यारह तीन तीन नौ, ग्यारह तीन तीन नौ। और HCF निकालने के लिए क्या करेंगे, जो कॉमन हो, कॉमन वन है केवल, तो वन लिख देंगे, ठीक है। तो ये LCM और HCF निकालने का तरीका है जो इसके पहले भी आपने किए हैं, नाइन्थ वगैरह एट्थ वगैरह में भी। ये फैक्टर मेथड है, गुणनखंड विधि है, और वो डिवीजन मेथड था, तो इस मेथड से आपको निकालने के लिए कहा गया है, ठीक है। संख्या है एट नाइन ट्वेंटी फाइव, आठ को दो दूनी चार दूनी आठ, दो की पावर तीन, इसको तीन की पावर दो, इसको पाँच की स्क्वायर लिखा हुआ है। अब आप कहेंगे आपने वन क्यों लिखा, इसके पहले तो किसी में वन नहीं लिखा, नहीं लिखा, यहाँ लिख दीजिए, मत लिखिए, कुछ भी ना लिखिए। तो LCM निकालने का तरीका क्या होता है, तो LCM में हमने कहा जो मैक्सिमम पावर हो, ठीक है, दो की पावर तीन यहाँ है, यहाँ कहीं है नहीं, तो दो की पावर तीन लिखा जाएगा, तीन पावर दो लिखा जाएगा और पाँच पावर दो लिखा, गुणा कर दो तो आठ तीन तरह नौ पचम पच्चीस, पच्चीस चौको सौ, पच्चीस अट्ठे दो सौ, दो सौ इंटू नौ, नौ दूनी अठारह सौ, तो अठारह सौ तो LCM आ जाएगा। महत्तमसमापवर्तक HCF क्या आएगा, जो कॉमन हो, और कॉमन कुछ है नहीं तो क्या माना जाएगा, वन, तो ये इसका HCF हो जाएगा, ठीक है। देखिए क्वेश्चन कह रहा है, चौथा क्वेश्चन कह रहा है कि भैया ये दो नंबर्स हैं तीन सौ छः और छः सौ सत्तावन, three hundred six and six fifty seven, और इसका HCF दिया गया है नाइन, तो कह रहे हैं गिवन है तो LCM फाइंड करो। अब आप कहेंगे LCM फाइंड करने का तरीका तो सिंपल है, भाई इसके गुणनखंड कर दो, फैक्टर कर दो, इसके फैक्टर कर दो, और जो तरीका होता है LCM का निकाल दो। नहीं, आपको HCF का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो तरीका क्या होता है, यहाँ पर हमने पढ़ा है कि LCM इंटू HCF दोनों का मल्टीप्लाई किसके इक्वल होता है, पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या। इस संख्या का नाम ए दे दो, इस संख्या का नाम बी दे दो, यही तो पढ़ा है ना आपने। मतलब LCM निकालने के लिए हमको HCF का इस्तेमाल करना है, क्योंकि HCF दिया गया है ना महत्तमसमापवर्तक। तो यहाँ से अगर LCM निकालना चाहेंगे तो क्या आएगा, A into B upon HCF, और ये है तीन सौ छः इंटू छः सौ सत्तावन, और ये है नौ, नौ से काटिए क्या आएगा, नौ त्रिक सत्ताईस, तीन छत्तीस, नौ चौक छत्तीस, छः सौ सत्तावन इंटू चौंतीस, इसका गुणा कर दीजिएगा तो ये आपका आएगा बाईस हज़ार तीन सौ अड़तीस। गुणा करना आपको आता है इसलिए हम इसमें नहीं जा रहे हैं। छः सौ सत्तावन, तो इसका जो मल्टीप्लाई आया है वह है बाईस हज़ार तीन सौ अड़तीस।
बाईस हजार तीन सौ अड़तीस। आप आंसर ना देख के लिखिएगा, ये एग्जामिनर ये मल्टीप्लाई देखेगा कि आपने मल्टीप्लाई किया कहाँ है, तो वहीं पर मार्जिन बना करके आपको यह मल्टीप्लाई दिखाना पड़ेगा। क्वेश्चन जो फिफ्थ है ना, थोड़ा टेक्निकल है, इसकी जो लैंग्वेज है ना वो इंग्लिश में है, नहीं मतलब इंग्लिश तो सब्जेक्ट ही आपका है, मतलब हाँ वो ठीक है, ज़रा समझने की कोशिश करिएगा। लिखा है check whether six power n can be end with the digit zero for any natural number n. मतलब एन की कोई भी वैल्यू हो, जब सिक्स की पावर में हम लगाएंगे तो उसके एंड में जीरो आएगा कि नहीं आएगा। Check whether six power n can end with zero or not. मतलब जैसे मैंने सिक्स पावर वन किया तो आपने कहा भाई ये छः आएगा, क्या इसके एंड में जीरो आया? एंड का मतलब बाद में, इकाई में। छः की पावर दो किया तो छत्तीस आया, क्या इसके एंड में जीरो आया? नहीं। छः की पावर तीन किया दो सौ सोलह आया, क्या इसके एंड में जीरो आया? नहीं। तो बोले क्या एन की कोई ऐसी वैल्यू है जो जीरो दे दे? हिंदी में कह रहा है कि जांच करो क्या किसी प्राकृतिक संख्या एन के लिए इसके जीरो, ये संख्या जीरो पे समाप्त हो सकती है। समाप्त एक्चुअली इसलिए कहते हैं कि जब हम संख्या लिखते हैं ना तो ये समाप्त वाली संख्या होती है, इकाई के अंक वाली। क्या ऐसा हो सकता है? जरा बढ़िया सा रूल देख लीजिए, ठीक है, जरा समझिएगा ध्यान से, सावधान। अगर, अगर कोई संख्या के लास्ट में एक जीरो आपको चाहिए तो उसका एक गुणनखंड टू और एक फाइव होना ही चाहिए। If any number ends with zero, one pair of the factor two and five should be there. Should be मतलब शुड बी देयर, ठीक। अगर आपको चाहिए कि भाई जैसे मैंने ट्वेंटी है, अब ट्वेंटी में जीरो देखिए एक आ गया, तो अगर इसका फैक्टर करो तो एक फैक्टर टू एक फैक्टर फाइव आएगा आएगा, करके देख लो भाई। बीस को दो पंची दस, दूनी बीस, तो कोई एक पेयर आया कि नहीं आया? और संख्या चाहे जो आ जाए, जैसे मान लिया साठ है तो कोई एक जीरो आया, इसे फैक्टर करो जरा, दो से काटोगे तीस आएगा, दो से काटोगे पंद्रह आएगा, तीन से काटोगे पाँच आएगा, पाँच से काटोगे एक आएगा। दो इंटू दो इंटू पाँच इंटू तीन, देखो एक पेयर आया कि नहीं आया? तो एक जोड़ा दो और पाँच का आना ही चाहिए, पहली बात। अगर आपको दो जीरो चाहिए तो ये दो पेयर होने चाहिए, तीन जीरो चाहिए तो तीन पेयर होने चाहिए। अब बताओ टू इंटू फाइव, अगर मैं सिक्स के फैक्टर कर दूं तो दो इंटू तीन आएगा। आप एन को चाहे वन लिखो, अगर आप दो इंटू तीन की पावर वन लिखते हैं तो टू इंटू थ्री आएगा। अगर two into three to power two लिखते हैं तो two into three into two into three आएगा। आप पावर में चाहे जो लिख दीजिए, क्या दो और पाँच का एक पेयर आएगा? नहीं आएगा। तो आप क्या लिखेंगे? Because there is no pair of the factor two into five in six, So there will be no zero at the end of this number. क्योंकि इसके गुणनखंड में दो और पाँच का कोई भी जोड़ा, कोई भी पेयर नहीं है, इसलिए इसके लास्ट में जीरो नहीं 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 आ सकता। समझ में आ गई बात? यही आपसे क्वेश्चन कह रहे हैं, ठीक है। यही लैंग्वेज हमने बोला, वो लिख लेंगे आप। देखो ये दो पार्ट में है, क्वेश्चन दिया है, ये संख्या दी है और कहते हैं एक्सप्लेन करो ये कंपोजिट नंबर क्यों है, why it is composite number, ये अभाज्य संख्या क्यों है। यानी इसको प्रूफ करना है कि why it is composite number, ये भाज्य संख्या क्यों है। कंपोजिट नंबर यानी भाज्य संख्या होने की कंडीशन क्या है, अपने आप से कटे, वन से कटे, दो अलग अलग संख्याओं से, और प्लस किसी और भी संख्या से कटे। जरा ध्यान से देखिए, ये इसमें कितने स्टेप हैं, ये एक स्टेप है और ये एक स्टेप है, तो यहाँ से तेरह कॉमन मिल रहा है, अंदर क्या बचेगा, सतहत्तर प्लस एक, भाई यहाँ बचेगा तो ये दो टुकड़े बचेंगे और प्लस एक यहाँ से बचेगा, यानी ये आ गया तेरह इंटू अठहत्तर। पहले तो देखने से लग रहा है कि ये संख्या तेरह से भी कट रही है, ये संख्या एक से भी कट रही है, ये संख्या अठहत्तर से भी कट रही है, ठीक है। और चाहो तो अठहत्तर के टुकड़े भी कर दो, दो से काटोगे, दो तीन छः, एक सात, दो तीन छः, दो दो नौ अठारह, तीन से काटोगे तीन एक तीन, तीन त्रिक नौ, तेरह से काटोगे एक आएगा, यानी इसको क्या है तेरह इंटू तेरह है, कुछ ज़्यादा आ गया क्या, दो से काटोगे दो तीन छः एक अठारह, दो नौ अठारह, तीन से काटो तीन का, हाँ ठीक तो है, तेरह तेरह उनतालीस दो अठहत्तर, ठीक है, दो इंटू तीन इंटू तेरह। तो अब चूंकि ये दो से भी डिवाइड हो रही है, तीन से भी डिवाइड हो रही है, तेरह से भी हो रही है, अठहत्तर से भी हो रही है, छब्बीस से भी हो रही है, छः से भी हो रही है, उनतालीस से भी हो रही है, तो आप लिखेंगे because it is divisible by more than two numbers, it is divisible by more than two numbers, so it is composite number. क्योंकि ये एक और एक और खुद इस संख्या के अलावा तेरह से भी भाग हो रहा है, दो से भी हो रहा है, तीन से भी हो रहा है, इसलिए ये कंपोजिट नंबर है। आप दो से ज़्यादा दिखा दो कंपोजिट हो गया। यहाँ पे आओ, कहते हैं ये संख्या कंपोजिट है, ये कितने नंबर हैं, ये एक नंबर है और प्लस पाँच है, तो यहाँ से पाँच कॉमन ले लो, तो यहाँ से पाँच गया कितना आएगा, सचंग बयालीस इंटू चार तिया बारह दूनी चौबीस प्लस वन। देखो वैसे तो दिख रहा है कि पाँच गुणे समथिंग पाँच से भाग हो रहा है, ठीक है, लेकिन थोड़ा और चेक कर लो, पाँच बयालीस और चौबीस का गुणा करिए, बयालीस इंटू चौबीस, चार दूनी आठ, चार चौक सोलह, दो दूनी चार, दो चौको आठ, आठ छः चार दस, आठ एक नौ, एक दस, एक हज़ार आठ प्लस एक, एक हज़ार नौ, यानी ये आपका एक हज़ार नौ आएगा।
ठीक है, तो आप इसको लिख दो पाँच इंटू एक हज़ार नौ। आपको आगे इसको करने की ज़रूरत नहीं है, आप लिखेंगे चूंकि ये संख्या वन से भी कट, कट हो रही है, ये पाँच से भी हो रही है, ये एक हज़ार नौ से भी हो रही है, ये दो एक और खुद एक संख्या के अलावा भी किसी संख्या से कट रही है, अतः यह कैसी संख्या है, ये कंपोजिट नंबर है, भाज्य संख्या है। क्योंकि भाज्य संख्या कंपोजिट नंबर की कंडीशन ये होती है कि वन और खुद के अलावा भी किसी नंबर से कट जाए, तो पाँच से कट रही है, एक हज़ार नौ से कट रही है, वन से कट रही है, तीन संख्या ऐसे दिख रही हैं, ठीक, इसलिए ये कंपोजिट नंबर है, ठीक है। देखिए जो सेवेंथ क्वेश्चन है एक थोड़ा थ्योरेटिकल प्रॉब्लम है। कह रहे हैं कि there is a circular path around a sports field, एक खेल का मैदान है, उसके चारों ओर एक सर्कुलर पाथ है, एक गोल मैदान है, गोल रास्ता है। Sonia takes 18 minute to complete to drive one round of the field. Sonia उसका एक राउंड कंप्लीट करती है और 18 मिनट लेती है। चलिए, while the Ravi takes 12 minute for the same, और अगर रवि उसको कंप्लीट करता है तो 12 मिनट लेता है। सिंपल सी बात है, सोनिया धीरे चल रही होंगी, ज़्यादा समय ले रही हैं, और रवि 12 मिनट में ही ख़त्म कर लेता है, नहीं फास्ट चल रहा होगा। तो कहते हैं suppose the both starts at the same point and at the same time, उस रास्ते में दोनों एक ही जगह से चलना शुरू किए, एक ही समय पे चलना शुरू किए, तो बताना यह है कि कितने समय बाद, after how many minutes will they meet again at the same starting point, कितने समय में दोनों स्टार्टिंग पॉइंट पे मिलेंगे। हिंदी में समझ में आ गया होगा, ठीक है, ज़रा समझने की कोशिश करिएगा। ये एक, एक राउंड, एक स्पोर्ट्स मैदान के चारों तरफ का रास्ता है, ठीक है, और यहाँ पर स्टार्टिंग पॉइंट है, हमने इसको मान लिया ये स्टार्टिंग पॉइंट है। हिंदी वालों को भी दिक्कत नहीं होगी क्योंकि इतनी इंग्लिश तो आती है, ये स्टार्टिंग पॉइंट है, ठीक है। और यहाँ से सोनिया दौड़ती हैं इस पॉइंट से और लौट करके यहाँ पर आती हैं, और सोनिया की जो स्पीड है ना वो है 18 मिनट पर राउंड, यानी सोनिया जो समय ले रही हैं वो ले रही हैं 18 मिनट पर राउंड, एक राउंड में 18 मिनट उनको लगता है। और जो रवि साहब समय ले रहे हैं वो ले रहे हैं 12 मिनट पर राउंड। देखो जब रवि जल्दी दौड़ेंगे तो रास्ते में तो बार बार रवि सोनिया को मिलेंगे, मिलेंगे नहीं मिलेंगे, तो बोले यहां पर कब मिलेंगे आकर के, तो हो सकता है थोड़ी देर बाद यहां आके मिल जाए, लेकिन उस दौरान रवि ज्यादा चक्कर लगा लेगा, सोनिया कम चक्कर लगाएंगी। अगर हम मान लें कि after x round of Sonia मिल जाती है, अरे मान लें कि after x round, after x round of Sonia and after Y round, क्योंकि रवि ज्यादा लगाएंगे ना, of Ravi both meet at the same point, at the same point. आपको ऐसे क्वेश्चन लगाना नहीं है, क्वेश्चन में बारह, अठारह और बारह का एलसीएम निकाल दीजिए, आंसर आ गया, काम खत्म। लेकिन थोड़ा समझाने के लिए मैं बता रहा हूं। हमने माना कि माना सोनिया एक्स चक्कर, सोनिया और वाई चक्कर रवि लगाने के बाद, ये खी नहीं लिखा है, खी लगाने के बाद रवि लगाने के बाद मिलते हैं, लगाने के बाद ए पर मिलते हैं, ए पर मिलते हैं, ए मतलब एक ही पॉइंट पर। अच्छा, मिलेंगे तो सेम टाइम पे ना। अगर आप सात बजे यहाँ से चले, आप कई राउंड लगाए और दस बजे आके यहाँ मिले, तो यानी सोनिया भी दस घंटे चली और रवि भी दस घंटे चले, मतलब तो ये हुआ जाकर के ना, यानी कि जो टाइम सोनिया ने लिया है अठारह एक्स मिनट, और भाई एक राउंड में अठारह मिनट ले रहे हैं ना, और एक्स राउंड में अठारह एक्स मिनट, और इसने जो बारह वाई मिनट लिया है, ये दोनों का समय तो सेम है ना। तो इसका मतलब वो टाइम आपको निकालना है जब यहाँ ये दोनों मिले, पहली बार मिलेंगे तो उसके बाद भी, तो हम बारह और अठारह का एलसीएम निकाल लें, मतलब वो संख्या जो ये नंबर भी काट दे उसको, ये नंबर भी काट दे उसको। जब दोनों नंबर काटते हैं किसी संख्या को तो क्या निकालते हैं, एलसीएम। तो आप बारह और अठारह का एलसीएम निकाल लो, एलसीएम ऑफ बारह एंड अठारह निकालना आपको आता है। कैसे निकालेंगे, इसको रब कर देते हैं, बारह के टुकड़े करेंगे, बारह के टुकड़े क्या होंगे, दो दूनी चार तिया बारह, और अठारह के तीन तिरक नौ दूनी अठारह। तो एलसीएम निकालेंगे तो आएगा दो की पावर दो इंटू तीन की पावर तीन, चार इंटू तीन तिरक नौ तो सत्ताईस, ज़्यादा हो गया क्या, तीन तिरक नौ तीन अठारह, दो आएगा, तीन की पावर दो नौ, नौ चौक छत्तीस, छत्तीस मिनट बाद दोनों मिलेंगे आकर के। समझ में आ गई बात, पक्का आई गई होगी। तो ये आपका एक्सरसाइज है, आपकी एक्सरसाइज है, ये EXERCISE 1.2 है और मुझे पक्का विश्वास है कि आपके काम की होगी। अगर आपको लगे कि ये आपके लाभ की है तो चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर कर दीजिएगा। नमस्कार, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। ओके।